तो क्या आप भी अभी के टाइम पे अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ एक one of the best five G smartphone ढूंढ रहे हैं, जहां पर आपको 5G connectivity के साथ साथ अच्छी खासी डिस्प्ले देखने को मिल जाए, हल्की फुल्की गेमिंग करने के लिए अच्छा खासा प्रोसेसर देखने को मिल जाए एंड फोटोज को क्लिक करने के लिए अच्छा खासा कैमरा देखने को मिल जाए। ये सारे स्पेसिफिकेशंस अगर आप अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ वाले स्मार्टफोन में चाहते हैं तो इस वीडियो को प्रॉपर लास्ट तक देखिएगा, because हमने इस बजट में आने वाले चार बेस्ट स्मार्टफोन को कंसीडर करा है, जहां पर आपको ये सारे स्पेसिफिकेशंस काफी कमाल के देखने को मिल जाएंगे और 5G connectivity भी देखने को मिल जाएगी। सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। तो बिना किसी तरीके चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है मोटोरोला की तरफ से आने वाला Moto G thirty four five G smartphone. और ये स्मार्टफोन आपको टेन थाउजेंड रुपीज के अराउंड देखने को मिल जाएगा और ये अभी के टाइम पे इस बजट का one of the best smartphone है। सो जिनको भी इस बजट में एक क्लीन एंड्रॉइड पर बेस्ट स्मार्टफोन परचेज करना है उनके लिए ये स्मार्टफोन काफी ग्रेट डील होगी। और अगर हम कुछ टाइम पहले जाएं तो पहले कुछ इतने खास स्मार्टफोन्स देखने को नहीं मिलते थे टेन थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइसिंग में, जिनमें आपको 5G connectivity देखने को मिल जाए। बट अभी के टाइम पे कुछ ऐसे स्मार्टफोन हैं जिनमें आपको 5G connectivity के साथ साथ बाकी सारे स्पेसिफिकेशंस भी काफी कमाल के देखने को मिल जाते हैं, जो कि मोटोरोला की तरफ से आने वाला एक लेटेस्ट 5G smartphone है। तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। अगर हम डिटेल से बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का एक 5G chipset देखने को मिल जाता है, जो कि 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर 5G processor है। इसके अलावा आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 18 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर भी 6.5 इंचेस की एक I P L L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred five P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और ये smartphone out of the box Android 14 पर वर्क करता है। इसके अलावा अगर एट the end वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का एक डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा वहीं पर आपको सामने की तरफ भी 16 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाता है। देन इसके बाद चलिए अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ, जो कि हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला वीवो का T three lite five G smartphone. और ये स्मार्टफोन वीवो का एक लेटेस्ट 5G smartphone है, जो कि आपको अंडर टेन थाउजेंड रुपीज देखने को मिल जाएगा अभी के टाइम पे। और ये स्मार्टफोन उन लोगों के लिए काफी खास हो जाता है जिनका जो बजट है अंडर टेन थाउजेंड रुपीज ही है और वो इस बजट में भी वीवो की ब्रांडिंग का स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए स्मार्टफोन काफी बढ़िया रहेगा। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 6300 का 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक बजट रेंज के अकॉर्डिंग एक काफी पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम one hundred twenty एट जीबी तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर 6.56 इंचेस की एक काफी बढ़िया एलसीडी पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि seven twenty into sixteen hundred twelve pixels की है और यहाँ पर आपको two hundred sixty nine PPI pixel density का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। एंड ये जो डिस्प्ले है वो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए सभी स्पेसिफिकेशंस को मिलाकर तो डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस भी काफी बढ़िया है। इसके अलावा अगर बात करें एट द एंड वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का एक डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद OIS support, और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में थर्टी एफपीएस पर इजिली फुल एचडी में अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको 8 मेगापिक्सल तक का एक सामने की तरफ भी काफी बढ़िया सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन बजट रेंज को जस्टिफाई करते हैं। तो अगर आप वीवो के स्मार्टफोन की तरफ जाना चाहते हैं तो ये स्मार्टफोन आपके लिए काफी बढ़िया रहेगा। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का latest Realme C sixty five five G smartphone. So जिनको भी इस बजट में एक रियलमी का स्मार्टफोन परचेज करना है, because कुछ लोग होते हैं कि जिनको सिर्फ एक ही पार्टिकुलर ब्रांड का स्मार्टफोन परचेज करना होता है, तो अगर आप भी उनमें से एक हैं और अगर आप रियलमी का ही स्मार्टफोन लेना प्रेफर करते हैं तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं, जो कि है Realme six sixty five five G smartphone. और अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको लगभग स्पेसिफिकेशंस सेम वीवो की तरह ही देखने को मिल जाते हैं, तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ भी जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 6300 प्लस का 2.4 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक एक पावरफुल ऑक्टो कोर 5G processor देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम सिक्सटी फोर जीबी तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। एंड वहीं अगर बात करें बैटरी की, तो फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ फिफ्टीन वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ अगर बात कर लें वहीं पे इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर 6.67 इंचेस की एक आईपीएस एलसीडी पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि seven twenty into sixteen hundred zero four pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो two hundred sixty four PPI pixel density पे वर्क करती है। एंड यहाँ पर आपको फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस 120 हर्ट्ज तक का मैक्सिमम रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया है। इसके अलावा वहीं पर आपको फोटोग्राफी के तौर पर 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफपीएस पर इजीली रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी एक काफी बढ़िया 8 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये स्मार्टफोन उनके लिए है जिनको रियलमी का स्मार्टफोन परचेज करना है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है रेडमी की तरफ से आने वाला thirteen C five G smartphone. So जिनको भी रेडमी का स्मार्टफोन इस बजट में चाहिए वो लोग thirteen C five G smartphone को कंसीडर करेंगे। इसके भी स्पेसिफिकेशंस बजट रेंज को जस्टिफाई करते हैं एंड बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ भी जा सकते हैं। सो अगर डिटेल से बात करें हम thirteen C five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस का एक 2.2 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड ऑक्टो कोर 5G processor मिल जाता है, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ two hundred fifty six GB की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा।
सो यहाँ पर आपको बैटरी परफॉर्मेंस थोड़ा डिसेंट देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.74 इंचेस की एक काफ़ी बड़ी आईपीएस एलसीडी पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि 720 इंटू सिक्सटीन हंड्रेड पिक्सल्स की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 267 PPI pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाती है एंड 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस एक डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाता है, मतलब आपको यहाँ पे डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलेगा। और जब भी आप इस कैमरे सेटअप के साथ वीडियोस को रिकॉर्ड करने जाएंगे तो आप यहाँ से मैक्सिमम 1080p में अपनी वीडियोस को 30 FPS पर इजीली फुल एचडी में रिकॉर्ड कर पाएंगे। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी 5 मेगापिक्सल का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे top 4 best 5G smartphone जो कि आपको अंडर 10,000 रुपीज़ देखने को मिल जाते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।